So guys welcome back to the channel. So guys आज की इस video में जो है मैं आपसे बात करने वाला हूं कि भैया कैसे aggregate कैलकुलेट किया जाता है। अगर आप msbte के स्टूडेंट हो, diploma के स्टूडेंट हो और आपको जानना है aggregate कैसे कैलकुलेट किया जाता है तो ये video आपके लिए है। तो इस video में जो है मैं आपको एकदम सिंपल इजी स्टेप में बताऊंगा कि भैया दो सेमेस्टर का aggregate कैसे कैलकुलेट किया जाता है। अब आपको दो सेमेस्टर का आएगा तो फिर आप चार का कर सकते हो, छः का कर सकते हो, आठ का कर सकते हो, जितना आप चाहो फिर उस हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हो। तो आपको एक बेसिक तरीका जो है सबसे ईजीएस्ट वे कैसे कैलकुलेट होता है aggregate मैं आपको इस video में बताने वाला हूं। तो गाइस अगर आप engineer के स्टूडेंट हो तो आपके लिए जो है आई बटन में मैंने जो है video दे रखी है। तो आपका जो होता है वो ये है कि आपका S G P A C G P A में होता है। तो आपको जो भी S G P A C G P A का जो भी पॉइंटर है उसे जो है कन्वर्ट करना होगा percentage में और फिर उसके बाद आप जो है aggregate कैलकुलेट कर सकते हो। तो वो जो पॉइंटर में कैसे कन्वर्ट किया जाता है वो जो मैंने video है आई बटन में दे दी है, तो आप पहले उसे देख लो और फिर उसके बाद जो है आप उसको जो है aggregate में कैलकुलेट कर पाओगे। तो गाइस हमारे सामने आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि यहाँ पे जो है हमने दो सेमेस्टर कंसिडर किए हैं। ये आपके दो सेमेस्टर कोई भी हो सकते हैं, फोर्थ फिफ्थ सेमेस्टर देख लो, फर्स्ट सेकेंड सेमेस्टर देख लो, कोई भी दो सेमेस्टर आप कंसिडर कर लो। तो यहाँ पे हमने जो है तीन चीज़ें रखी हैं, subject, marks obtained, out of. तो एक सेमेस्टर में हम कंसिडर करते हैं मिनिमम पांच सब्जेक्ट होते हैं। तो सेम वन के अंदर जो है टोटल फाइव सब्जेक्ट्स हैं और हंड्रेड का हंड्रेड मार्क्स का एक सब्जेक्ट होता है। तो सब्जेक्ट वन में जो है हंड्रेड में से सेवेंटी फाइव ऐसे जो है मिला है। तो टोटल जो है पांच सब्जेक्ट का अगर हम कैलकुलेट करें तो फाइव हंड्रेड होता है। और सेम थिंग जो हमें मार्क्स ऑब्टेन्ड हुए हैं फाइव हंड्रेड में से वो है थ्री एटी। तो ये हो गया सेमेस्टर वन का। अब हम आते हैं सेमेस्टर टू के अंदर। सेम थिंग सेमेस्टर टू में भी जो है टोटल फाइव सब्जेक्ट्स हैं, हर सब्जेक्ट जो है हंड्रेड मार्क का है। तो टोटल करोगे तो फाइव हंड्रेड होता है और इन फाइव हंड्रेड में से जो है थ्री नाइन्टी जो है आपको मिला है। तो इस तरीके से हमने जो है दो सेमेस्टर का जो है टोटल निकाल लिया। फर्स्ट सेमेस्टर में हमें फाइव हंड्रेड में से थ्री एटी मिला है, सेकेंड सेमेस्टर में हमें फाइव हंड्रेड में से थ्री नाइन्टी मिला है। तो अब हमें इसका aggregate निकालना है। तो फर्स्ट सेमेस्टर का जो थ्री एटी है, ठीक है, उसे आपको ऐड करना है सेकेंड सेमेस्टर के टोटल से, यानी कि थ्री नाइन्टी से। तो अगर आप उसे ऐड करोगे तो आपका आंसर आएगा टोटल सेवन हंड्रेड एंड सेवेंटी। अब इसका हमें aggregate निकालना है सेवन हंड्रेड सेवेंटी का, तो उसको हमें डिवाइड करना होगा टू से। तो सेवन हंड्रेड सेवेंटी डिवाइड बाय टू, तो जो आपका aggregate बनता है वो होता है थ्री एटी फाइव। अब इस aggregate को हमें कन्वर्ट करना होगा percentage में। तो कैसे करेंगे, थ्री एटी फाइव को हमें डिवाइड करना होगा फाइव हंड्रेड से और मल्टीप्लाई करना होगा हंड्रेड में। तो इसका जो हमारा जो percentage बनता है वो होता है सेवेंटी सेवन percentage, यानी कि दोनों ईयर का aggregate percentage आपका जो है सेवेंटी सेवन बनता है।
सो, इस तरीके से जो है हमने दोनों सेमेस्टर का जो है percentage, aggregate percentage हमने फाइंड आउट कर लिया। तो गाइस अब इस तरीके से जो है आप तीन का, चार का, पाँच का, छः का, आठ का सबका कर सकते हो। तो गाइस इंपॉर्टेंट थिंग मैं ये बता दूं कि अभी तक जो है ये क्लियर नहीं किया गया है कि भैया जो msbte के जो स्टूडेंट्स हैं, जो diploma के स्टूडेंट्स हैं, engineering के स्टूडेंट्स हैं, इनको कौन से सेमेस्टर का जो है aggregate निकालना है। यानी कि अभी आप सिक्स में हो, diploma के स्टूडेंट सिक्स में हो, तो ये आपका फाइनल सेमेस्टर है, तो आपको कौन से सेमेस्टर का निकालना है, फिफ्थ का, फोर्थ का, थर्ड का, तो ये जो है अभी तक क्लियर नहीं किया है। ऐसे ही सेम engineering के अगर आप स्टूडेंट हो तो एट्थ सेम आपका फाइनल होता है, तो आपको कौन से सेमेस्टर का निकालना है, सेवेंथ का, सिक्स का, फिफ्थ का। तो ये जो बहुत सी बातें हैं वो अभी तक बिल्कुल क्लियर नहीं की गई हैं। तो वो जो है जल्दी जो है अभी सर्कुलर गाइडलाइंस आएंगी तो उसमें जो है बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि भैया कितने सेमेस्टर का हमें निकालना है। लेकिन मैंने आपको एक वे बताया है कि इस तरीके से जो है percentage, aggregate, ये सब कुछ जो है निकाला जाता है। सो होपफुली video आप सभी को पसंद आया होगा। So guys thank you for watching this video. Video अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो, उन्हें भी ये इन्फॉर्मेशन बता दो। सो गाइस मिलते हैं न्यू टेक video में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।